ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रों सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारधर मेंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफले 13 नवंबर 2022 रईवार का दिन है अगन मास के कृष्ण पक्ष की पंचमीत थी है आदरा नामक नक्षत्र होगा तथा मित्रों राशी में चंद्रबा बिराजित रहेंगे अगर किसी कारण वस पश्चम दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यदा वश्यक हो तो पान खाकर की यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जोकी शाम को साड़े चार बजे से शुरू हो करके छे बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक करेक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए हलक राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेतर के पंचांग अत्वा केलेंडर के अंसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई शेतरों में माना जाता है और कई शेतरों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहों के राजासूरी देव जोकी तुला राशी में वहीं चंद्रमा मिथुन राशी में, मंगल ग्रह मिथुन राशी में, बुद्ध ग्रह वर्ष्चिक राशी में, देव गुरु ब्रहस्पती जो की मीन राशी में, शुक्र ग्रह वर्ष्चिक राशी में, शनी डेव मकर राशी में, राहु ग्रह में इस राशी में तथा केत ग्रहक तुला राशी में बिराजित रहेंगे इस देनिक ग्रहक गोचर के नुसार विरशब करक कन्या विरश्चिक मकर एवं मीन ये छे राशियां सबसे दिख भागिशाली देने वाली है दिन इन के लिए सबसे फाइदे मन साबित होगा कुल मिलाकर के छे राशी वालों के शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की इस समय आपकी सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भैरुपूर सदुपयोग करे रिस्तेदारों तथा संबंदियों के साथ संबंद और अधिक मज जबूत होंगे भविश्य शंबंदी महत्वपूर्ण योजनाय बनेगी प्रापर्टी या पैत्रिक संपत्ती संबंदी कोई कार्यदी रुकावट आ रहा है तो उसकी रुकावटे समाप्त हो जाएगी भाईयों तथा मित्रों से वेचारिक मध्वेद उत्पन नहो सकते ह इसलिए साउधान रहे संतान की किसी परेशानी में आपके सहयोग से उनकी समस्या का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक नो होगा भगिशाली रंग आपका ला जानेगी यदि आपने उधार पैसा दिया हुआ है तो वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान आपको मिल जाएगा विद्यार्थियों को अपनी पड़ाई के परती गंभी रहना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप छट के उपर पक्षियों को दाना इन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिन्दगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नयापन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानश शारीरिक ठकाबट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रबाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक व्यवस्थाओं संबंदित महत्वण नेने लेने के लिए दिन बहुत उत्तम है लेकिन कोई भी कार्य भावगता वश बिलकुल न करे बुद्धि मत्त तथा चतुराई से आपको प्रत्यकारी करना चाहिए और उपाई के रूप में गणेश जी को कोई भी मीठी वस्तु चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं कर महत्यपूर्ण तथा उच्पदासीन व्यक्तियों के साथ आपका समय वतित होगा इसे आपके मैं सम्मान में व्रद्धी होगी तथा नई उपलब्दी आपको प्राप्त हो जाएगी इस समय विरोधी भी आपके व्यक्तित्व के समक्ष हतियार डाल देंगे कोई भी महत्य पूर्ण काम करने से पहले संबंदित योजनाओं पर दोबारा विचार अवश्य करें जरासी चूक आपके लिए परिशानी का कारण बन सकती है और उपाई के रूप में यदि आप अपने घर के मंदिर में सफेद फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साब आपको जो है अधिक समय व्यतित होगा आर्थिक स्थिती बहतर रखने के लिए बजट बना कर चलना आती अवाश्यक होगा किसी नए व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी नए आव्यापार नई नोकरी या नए काम की आप शुरुआत कर सकते हैं जो काम आप शुरू करेंग प्रापर्टी से संबंदित रुके हुए काम आपके पक्ष में हो जाएंगे और फैसला आपके पक्ष में आएगा जैसे आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी रिस्तेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी प्राप्ति विद्यों को आज आप इस्तगिती कर दे अपनी योजनाओं को किसी के समक शेर न करे कोई इसका अनुचित फाइदा उठा सकता है उपाई के रूप में गाय को हरी सबजी आ हरी घांस खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अं प्राप्त होगी घर में कोई शुप तथा में अंगलिक कारिक्रम संपन होने की योजना बनेगी तथा रिस्तदारों की आबाजाही आपके घर में बने रहेगी आपकी लापरभाही की वज़े से किसी नजदी की रिस्तदारों के साथ संबंद आपके खराब हो सकते हैं इस अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की धार्मिक संस्थाओं के साथ सेवा संबंदी कारियों में रूची लेना आपको मानसिक सुकुन देगा। अब हम बात करते हैं धनुराशी की धार्मिक और अध्याट्मिक गति विदियों में कुछ समय व्यतीत करना होगा। फरोक्त संबंदी योजना आप बना सकते हैं और घर का नव निर्मान या फिर सुधार करवाने के लिए भी आप खर्च कर सकते हैं। घर में किसी व्यक्ती विशेश से आपका विचारिक मद्भेद उत्पन न हो सकता है। ध्यान रखे साउधानी आपको बरतना चाहिए। उपाई के रूप में भगवान विश्नुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक आठ होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं मकर राशी की, आज किसी जर्वत मन मित्र की साहता आपको करनी पड़ेगी और ऐसा करने से आपको मानशिक शान्ती अनुभव होगी। और पड़ाई के लिए जो बच्चे महनत कर रहे हैं उनको मनोवांचित परिणाम की प्राप्ती होगी जिससे उनका होसला और आत्मेश्वास और अधिक बढ़ेगा। अर्थिक रूप से कुछ परिशानिया उत्पन होने से चिंता रहेगी। परंतु यह ताथका लिखे। इसलिए ज़्यादा परिशान होनी क्या होशकता नहीं है। कुछ समय बात सब कुछ ठीक ठाक और सामन्य हो जाएगा। कारोबार में आपको फाइदा होगा, धनलाब होगा, यदि आप लगन तथा एकाग रिचित और महनत से यदि काम करेंगे, तो आगे चल करके नए कार्य से आपको अच्छा फाइदा होगा। उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में यदि आप सिंदूर और लाल फूल तथा एक नारियल चड़ाएंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा। अब हम बात करते हैं मीन राशी की, दिन चरिया में कुछ परिवर्तन लाने के लिए अपनी रूची पूर्ण कारियों में आप समय वितीत करेंगे, इससे आपको खुशियां प्राप्त होगी, पारिवारिक महोल सकरात्मक रहेगा, ससुराल पक्ष से खुशी भरा समाचार आपको मिल सकता है, और उपाई के रूप में पीले चंदन का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक साथ होगा, भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा, तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं, हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी और इस समय सब्स्क्राइब अवश्कर लीजिए, आपको राब के पूरे परिवार को सादर जैसी क्रश्न, सादर धन्यवाद